नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिजली काटने से पहले ग्राहक को तीन बार भेजे जाएंगे मैसेज। बाल अपराध को रोकने की दिशा में Bihar Police ने उठाया खास कदम। Bihar के किसान अब करेंगे सेब की भी खेती। Bihar में आज से मरीजों की शुरू हुई हेल्थ ट्रैकिंग। Bihar में अब खानदानी jewellery का कराया जा सकेगा सर्टिफिकेशन। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिजली काटने से पहले ग्राहक को तीन बार भेजे जाएंगे मैसेज। Bihar में बिजली चोरी ना हो, इसको लेकर Bihar सरकार अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। यही कारण है कि Bihar सरकार इसी कोशिश में लगी है कि सभी घर में पहले तो स्मार्ट मीटर लगा दिया जाए, जिससे कि लोग उतनी ही बिजली का इस्तेमाल करें जितनी वो करना चाहते हैं। इसके अलावा अब स्मार्ट प्रीपेड उपभोक्ताओं से भी बिजली वसूली के लिए नए नियम को लागू किया जाना है, जिसके तहत ही Bihar में स्मार्ट मीटर नियमन यानी कि रेगुलेशन बनाए जाने हैं, जिसके अनुसार अब उपभोक्ताओं को बिजली काटने से पहले तीन बार वार्निंग दी जाएगी। मोबाइल पर तीन संदेश के बावजूद उपभोक्ता अगर मीटर रिचार्ज नहीं कराएंगे तो डिस्कनेक्शन यानी बिजली गुल हो जाएगी। कंपनी ने आयोग से अनुरोध किया है कि वो एक समय तय कर दे कि कितने दिनों के बाद उपभोक्ताओं का कनेक्शन अस्थायी तौर पर काटा जाएगा। बाल अपराध को रोकने की दिशा में Bihar Police ने उठाया खास कदम। Bihar में बच्चों से संबंधित अपराध को नियंत्रित करने और बच्चों के खिलाफ हो रहे जुल्म को देखते हुए ऐसे मामलों पर नकेल कसने के लिए Bihar Police ने एक नई पहल की शुरुआत की है। बाल मित्र थाना भी कार्यरत होने वाला है, जहां खासकर बच्चों से जुड़े मामले देखे जाएंगे। Bihar में बच्चों के खिलाफ हो रहे अपराध की जानकारी आए दिन निकल करके सामने आती रहती है। खासकर छोटे बच्चों और अन्य राज्यों में बाल मजदूरी के लिए ले जाए जाने की खबर भी आती रही है। इसी तरह बच्चों के उत्पीड़न और उनके साथ होने वाले हिंसा पर अब Bihar में नकेल कसा जाएगा। पुलिस विभाग के सूत्रों की माने तो आने वाले समय में राज्य के जिलों में बाल मित्र थाने शुरू किए जाएंगे। Bihar में बारिश के साथ गिरे ओले। Bihar में लोग अभी ठंड की मार का सामना कर ही रहे थे। हालांकि इसी बीच Bihar वासियों को ठंड के साथ बारिश की दोगुनी मार का सामना करना पड़ रहा है। बुधवार की ही बात करें तो राजधानी पटना समेत कई जिलों में सुबह और शाम में बारिश देखने को मिली। इतना ही नहीं, कई जगहों पर तो ओले भी गिरे, जिसके बाद ही ओलावृष्टि से किसानों की फसलों को भारी नुकसान हुआ है। विभिन्न जगहों पर हुई बारिश और ओलावृष्टि की बात करें तो Bihar में औरंगाबाद जिले के विभिन्न हिस्सों में बारिश के साथ पड़े ओले के कारण सड़क पर सफेद चादर बिछ गई थी। देवम्बा और मदनपुर में जमकर ओलावृष्टि हुई। काफी समय तक यहां ओले पड़े, इस वजह से कुछ देर के लिए भगदड़ मच गई। ओलावृष्टि होने के दौरान तेज आवाज हुई, जिसे लोग सहम गए। आरा में भोजपुर के सहार इलाके में काफी ओले भी पड़े। सासाराम में भी ऐसा ही मंजर देखने को मिला। Bihar के किसान अब करेंगे सेब की भी खेती। सेब का नाम सुनते ही आपको कश्मीर की वादियां और हिमाचल प्रदेश नजर आने लगती होगी, क्योंकि आमतौर पर सेब की खेती ऐसे ही इलाकों में होती है। ऐसे में अगर हम आपसे कहें कि अब Bihar में भी आप सेब खरीदने के साथ साथ सेब की खेती भी देखने वाले हैं, तो शायद आप मेरी इस बात पर यकीन नहीं करेंगे, लेकिन अब ऐसा सच में होने वाला है, क्योंकि Bihar के सात जिलों में सेब की खेती की शुरुआत होने वाली है। कई किसानों ने तो निजी स्तर पर इसकी खेती शुरू भी कर दी है। सबसे अच्छी बात यह है कि फल भी आने लगे हैं। इसी को देखते हुए अब इस खेती को Bihar के सात जिलों में विस्तार किया जाना है। इसके लिए कृषि विभाग किसानों को खास प्रशिक्षण देने का काम भी जल्द करने वाला है।
अगर आप भी सेब की खेती के गुण सीखना चाहते हैं तो आप भी horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। Bihar में अब खानदानी jewellery का कराया जा सकेगा सर्टिफिकेशन। अगर आपके पास भी खानदानी जेवरात है तो अब आप आसानी से सर्टिफिकेशन करवा सकते हैं, क्योंकि पटना भारतीय मानक ब्यूरो ने सोने के गहने पर पिछले साल 16 जून से हॉलमार्किंग अनिवार्य कर दी है। इसके बाद नए गहने पर हॉलमार्क शुरू कर दिया गया था, लेकिन जिन लोगों के पास खानदानी या पुराने सोने के गहने हैं उनकी परेशानी बढ़ गई थी। लेकिन अब परेशान होने वाली बात नहीं है, क्योंकि अब जिन लोगों के पास पुरानी jewellery है वो भी शुद्धता की जांच करवा सकते हैं और गहने की शुद्धता का सर्टिफिकेट हॉलमार्क सेंटर से प्राप्त किया जा सकता है। आपके पास भारतीय मानक ब्यूरो का सर्टिफिकेट होने से यह होगा कि अगर आप संकट काल में सोने पर लोन चाह, लेना चाहेंगे तो परेशानी का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। इसका उपयोग देश के किसी भी हिस्से में किया जा सकेगा। Bihar में आज से मरीजों की शुरू हुई हेल्थ ट्रैकिंग। Bihar में Corona का संक्रमण बढ़ रहा है। हालांकि राहत की बात यह है कि अंठानवे प्रतिशत संक्रमित होम आइसोलेशन में है। पटना स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने इसकी जानकारी दे दी है। साथ ही बताया है कि इससे डरने की नहीं बल्कि सजग रहने की आवश्यकता है। उन्होंने बताया कि Corona संक्रमितों की सेवा में पाँच सौ छिहत्तर नई एम्बुलेंसों की तैनाती की जाएगी। इसके साथ ही आज से संक्रमितों की मॉनिटरिंग विज्ञान एवं प्रावैधिक विभाग के प्रधान सचिव संतोष कुमार मल्ल ने बताया है कि पिछले साल सत्रह मई को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य में ग्रामीण क्षेत्र के Corona संक्रमितों की हेल्थ मॉनिटरिंग के लिए हिट ऐप को लॉन्च किया था। इसका इसके माध्यम से घर घर Corona संक्रमितों के शरीर का तापमान और ऑक्सीजन स्तर की प्रतिदिन जांच की गई थी और कई लोगों को बचाया गया था। और वहीं आज से हेल्थ ट्रैकिंग की सुविधा भी शुरू हो गई है, जिससे आने वाले समय में Kovid-19 के इस माहौल में बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। Bihar में Dahi Chuda Bhoj पर Kovid-19 का असर। मकर संक्रांति की धूम राजनीतिक गलियारे में खूब देखने को मिलती है, लेकिन इस बार कई राजनेता ही Kovid-19 की चपेट में है। यही कारण है कि इस बार दही चूड़ा का भोज का आयोजन दिग्गज नेताओं के घर पर नहीं होने वाला है। हर बार ऐसा देखा गया है कि मकर संक्रांति के दिन दही चूड़ा भोज के लिए चर्चित जदयू के वरिष्ठ नेता वशिष्ठ नारायण सिंह के आवास पर चहल पहल देखने को मिलती है, लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा है। जदयू के वशिष्ठ नारायण सिंह ने आम लोगों को संदेश दिया है कि लोग अपने अपने घर में ही मकर संक्रांति का त्योहार आपसी प्रेम और भाईचारे के साथ मनाएं। वहीं इस साल लालू आवास में भी मकर संक्रांति पर भोज का आयोजन नहीं होगा। Bihar में अल्पसंख्यक बस्तियों की बदलेगी सूरत। Bihar में अल्पसंख्यकों की आबादी वाली बस्तियों के विकास की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने वाली है, जिसके तहत ही अल्पसंख्यकों की बस्तियों की सूरत बदलने की उम्मीद जताई जा रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश पर अल्पसंख्यक कल्याण विभाग ने बस्तियों के विकास के लिए दो सौ बहत्तर करोड़ बयालीस लाख रुपए की कार्य योजना का स्वीकृति दे दी है। विभाग की तरफ से मंजूरी मिलने के बाद राशि जल्द ही जिलों को जारी कर दी जाएगी। एक अधिकारी ने बताया कि वित्त विभाग को राशि स्वीकृति संबंधी प्रस्ताव भेजा गया है। प्रस्ताव पर मंजूरी मिलने के बाद विभिन्न विकास योजना के क्रियान्वयन काम को शुरू कर दिया जाएगा। अल्पसंख्यक बहुल बस्तियों के युवाओं के लिए कौशल विकास केंद्र, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण होगा। इसके अलावा मुसाफिर खाना, विवाह भवन, व्यावसायिक भवन, दुकान और मार्केट कॉम्प्लेक्स आदि का निर्माण होगा। Bihar के 22 कॉलेजों को विश्वविद्यालय की अंगीभूत इकाई के रूप में मिली स्वीकृति। Bihar में शिक्षा विभाग में अनुमंडल मुख्यालय में स्थापित 22 राजकीय महाविद्यालय को, को देखकर खास योजना बनाई गई है, जिसके तहत इन सभी 22 राजकीय महाविद्यालयों को संबंधित विद्यालयों की अंगीभूत इकाई के रूप में मान्यता दे दी गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि यह वो अनुमंडल है जहां पहले से डिग्री कॉलेज नहीं थे। शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज ने इसको लेकर सारी जानकारी साझा कर दी है। अरशद फिरोज की तरफ से साझा किए गए जानकारी के अनुसार दरभंगा के बेनीपुर अनुमंडल के राजकीय डिग्री कॉलेज बेगूसराय के तेघड़ा स्थित डिग्री कॉलेज बलिया के डिग्री कॉलेज बकरी के डिग्री कॉलेज को ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय से अंगीभूत इकाई के रूप में स्वीकृति दे दी गई है। इसके अलावा अन्य कॉलेज को भी स्वीकृति देने का काम किया गया है। बारह बार वैक्सीन लेने वाले बुजुर्ग ने दी धमकी। बीते कुछ दिनों से बारह बार वैक्सीन ले चुके बुजुर्ग की चर्चा लगातार हो रही है, क्योंकि पहले तो इस बात को लेकर ही स्वास्थ्य विभाग और अन्य लोग चिंता जता रहे थे कि एक बुजुर्ग ने बारह बार वैक्सीन लेने का काम किया है, जिसके बाद उन पर मुकदमा दर्ज करके बुजुर्ग की मुश्किलें और बढ़ गई थी, जिसके साथ ही चौरासी वर्षीय बुजुर्ग के खिलाफ पुलिस कार्रवाई करने की तैयारी हो रही है। उनकी गिरफ्तारी के लिए उन्हें तलाश भी किया जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ बुजुर्ग ने उल्टा प्रशासन को ही अब धमकी देना शुरू कर दिया है। खुद को फंसता देख बुजुर्ग ब्रह्मदेव मंडल ने अपनी जान लेने की धमकी दे दी है। उन्होंने कहा कि अगर प्रशासन उनके खिलाफ केस करने या गिरफ्तार करने की कोशिश करेगी तो वो अपनी जान दे देंगे। इसको लेकर बीते दिन ब्रह्मदेव मंडल ने धमकी वाला एक वीडियो भी पोस्ट किया था। Congress को Bihar में राजनीति करनी है तो राजद के इशारों पर नाचना होगा। Bihar में पंचायत चुनाव के बाद अब विधान परिषद के लिए महागठबंधन में मौजूदा सभी दल एक दूसरे को औकात दिखाने में लगे हुए हैं, क्योंकि राजद और Congress के बीच में सीटों को लेकर उठापटक साफ तौर पर देखने को मिल रही है। इसी बीच राजद Congress पर चुटकी लेते हुए भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष राजीव रंजन ने अपना बयान बीते दिन जारी किया है, जिसके तहत विधान परिषद की सीटों को लेकर राजद ने एक बार फिर से Congress को उसकी औकात बता दी है। राजद ने साफ कर दिया है कि यदि Congress को Bihar में राजनीति करनी है तो उन्हें हर हाल में राजद के इशारों पर नाचना होगा। भाजपा ने कहा मिट्टी में मिल जाएंगे मुकेश सहनी की पार्टी। भाजपा ने कहा मिट्टी में मिल जाएगी मुकेश सहनी की पार्टी। भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष और सांसद अजय निषाद ने विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो और Bihar सरकार के मंत्री मुकेश सहनी पर जोरदार निशाना साधा है, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर बीते दिन यूपी चुनाव को लेकर कहा कि Bihar में भाजपा की भूमिका अहम है। वीआईपी का वजूद भाजपा के बिना कुछ भी नहीं है, उनका अपना कोई जनाधार नहीं है। वीआईपी मिट्टी में मिल जाएगी, गठबंधन में रहकर इसका पालन करना होगा। अगर गठबंधन में योगी योगी नहीं करेंगे तो आपको बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर Bihar की एनडीए गठबंधन में शामिल विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो और Bihar सरकार के मंत्री मुकेश सहनी उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ प्रचार प्रसार और अपने उम्मीदवार उतारने की तैयारी में है। इससे भाजपा बेहद नाराज है। सम्राट अशोक के अपमान पर जदयू के तेवर हुए और ज्यादा तल्ख। हाल ही में नाटककार दया प्रकाश सिन्हा ने सम्राट अशोक की तुलना मुगल शासक औरंगजेब से कर दी थी। इतना ही नहीं, उन्होंने तो सम्राट अशोक को क्रूर कामुक कुरूप बताते हुए कहा था कि इतिहास से सम्राट अशोक के जीवन के स्याह पक्ष की कम चर्चा की गई है। सिन्हा की यही टिप्पणी Bihar के जदयू नेताओं को नागवार गुजरी है, जिसके बाद क्या था, Bihar की राजनीति में बवाल उठ गया है। सम्राट अशोक की तुलना मुगल शासक औरंगजेब से करने वाले लेखक और नाटककार दया प्रकाश सिन्हा से पद्म पुरस्कार सहित अन्य पुरस्कार वापस लेने की जदयू की मांग लगातार कर रही है, जिसके बाद अब जदयू के मुख्य प्रवक्ता और पूर्व मंत्री नीरज कुमार ने भाजपा नेताओं के रवैये पर भी कड़ी आपत्ति जता दी है। उन्होंने भाजपा का नाम लिए बिना हालिया घटनाक्रम पर सवाल उठाया है।
निर्देशक रितेश एस कुमार की web series Bullet Pen Max Player पर हुआ रिलीज। निर्देशक रितेश एस कुमार की web series Bullet Pen Max Player पर हुआ रिलीज, मचा रहा है धूम। Bihar के कलाकारों से सजी सत्य घटना पर आधारित वेब सीरीज बुलेट पेन ने ओटीटी प्लेटफॉर्म एमएक्स प्लेयर पर रिलीज होते ही धूम मचा दिया है। हालांकि अब तक इस सीरीज के मात्र छह एपिसोड ही रिलीज किए गए हैं, फिर भी ये लोगों को खूब पसंद आ रहे हैं और उन्हें आगे के एपिसोड का इंतजार है। सीरीज के निर्देशक रितेश एस कुमार ने बताया है कि बुलेट पेन एक बिहारी लड़के अभय यादव की कहानी है जो सिस्टम की नाकामी के कारण धोखा खाता है और उससे तंग आकर बंदूक उठा लेता है। इस सीरीज के सबसे खास बात यही है कि इसमें Bihar को ज्यादा से ज्यादा दिखाया गया है। इसे Bihar के लोग तो खूब पसंद कर ही रहे हैं, बल्कि देश भर में भी इस सीरीज को देखा जा रहा है। Virat Kohli ने टेस्ट क्रिकेट में पूरा किया खास शतक। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की सीरीज का निर्णायक टेस्ट मैच केपटाउन के न्यूलैंड स्टेडियम में खेला जा रहा है। आज खेल का तीसरा दिन है। इस दौरान भारतीय टीम के टेस्ट कप्तान Virat Kohli ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। आपको बता दें कि Virat Kohli इस मैच के दौरान अपना सौवां टेस्ट कैच पकड़ने में कामयाब रहे। ऐसे में टेस्ट क्रिकेट में भारत की तरफ से सर्वाधिक कैच पकड़ने वाले कोहली छठे खिलाड़ी हो गए हैं। Virat Kohli ने बवुमा के रूप में अपना सौ कैच पकड़ा है। बता दें कि पूर्व क्रिकेटर और भारतीय टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ भारत की तरफ से टेस्ट में सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ियों की लिस्ट में शीर्ष पर है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है शंकर मुखिया, नरेश कुमार बिंद, प्रिया राय, धनजी राम, मनीष कुमार, कृष्णा जी अंबेडकर, सचिन कुमार, सोनू कुमार, नुन्नू कुमार, रवि कुमार, मनीष सिंह, जगदीश दास, विकास कुमार यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar के किसानों के लिए Bihar सरकार के कामों से आप संतुष्ट है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना।